hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो हमारा पिछले लेक्चर में जो हमने पढ़ा था SN1 REACTIONS पढ़ी थी, NUCLEOPHILIC SUBSTITUTION REACTIONS पढ़ी थी। तो आज हम उसका सेकंड पार्ट कह सकते हैं, SN2 REACTIONS को लेके आए हैं। ठीक है, अगर आपने वो SN1 REACTIONS नहीं देखी, पहले आप SN1 REACTIONS को, जो SN1 substitution NUCLEOPHILIC SUBSTITUTION REACTION है उसको आप अच्छे से देखिए, उसका मैं आई बटन पे आपको लिंक दे दूंगा। ठीक है, वो देखने के बाद अब आप ये वीडियो को देख सकते हो। ठीक है, तो अब फटाफट से शुरू करते हैं। कौन सा NUCLEOPHILIC SUBSTITUTION REACTION का कौन सा टाइप, SN2, क्या बोलते हैं इसे, NUCLEOPHILIC SUBSTITUTION बाइमोलिक्यूलर, या हम क्या बोलते हैं सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, या क्या बोलते हैं बाइमोलिक्यूलर रिएक्शंस। ठीक है, अब इसको वही चीज शुरू से बेसिक समझेंगे हम। न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफाइल का मतलब जिसमें नेगेटिव चार्ज हो, सब्स्टिट्यूट मतलब रिप्लेस करेगा। ठीक है, एक न्यूक्लियोफाइल दूसरे को रिप्लेस, रिप्लेस करेगा मतलब सब्स्टिट्यूट करेगा। तो अब यहां पे एक चीज आई, सेकंड ऑर्डर क्या चीज आई? फर्स्ट ऑर्डर तो ठीक था, हमें पता चला कि फर्स्ट ऑर्डर क्या होता है, हमने पिछले लेक्चर में देखा। अब ये सेकंड ऑर्डर क्या चीज है, यहां पे SN substitute nucleophilic 2 का इंडिकेट कर रहा है सेकंड ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर रिएक्शंस, मतलब कि यहां पे रेट, उसमें क्या था SN1 में क्या था, रेट डिटरमिनेंट स्टेप क्या था, पहले वाला स्टेप फर्स्ट स्टेप था, और उसमें एक ही सबस्ट्रेट आ रहा था, मतलब एक ही रिएक्टेंट आ रहा था। अब यहां पे जो रेट डिटरमिनेंट स्टेप होगा, रेट डिटरमिनेंट, रेट डिटरमिनेंट मतलब जिससे आप उस स्टेप से आप रेट के बारे में, रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में पता कर सकते हो। ठीक है, जो स्टेप स्लो होगा वो रेट डिटरमिनेंट होता है, जो हमने पिछली बार पढ़ा था। पर यहां पे पता क्या है, यहां पे क्या होता है कि यहां पे रेट डिटरमिनेंट स्टेप जो होता है वो एक ही स्टेप में सारी रिएक्शन होती है, एक ही स्टेप में होती है। और यहां पे क्या बनती है, एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है। क्या बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है। और यहां पे न्यूक्लियोफाइल और सबस्ट्रेट मतलब रिएक्टेंट दोनों इन्वॉल्व होते हैं रेट ऑफ रेट में, रेट ऑफ रिएक्शन में। उसमें क्या था, SN1 में क्या था, सिर्फ और सिर्फ सबस्ट्रेट होता था, इन्वॉल्व होता था, न्यूक्लियोफाइल नहीं होता था। अब यहां पे क्या है, सबस्ट्रेट भी हो रहा है, रिएक्टेंट भी हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल भी, दोनों इन्वॉल्व हो रहे हैं, एक ही स्टेप में इन्वॉल्व हो रहे हैं, एक लग रहा है दूसरा निकल रहा है। अब कैसे होता है वो देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे दो दोनों यूज हो रहे हैं, सबस्ट्रेट मतलब रिएक्टेंट और न्यूक्लियोफाइल दोनों हुए रेट ऑफ रिएक्शन में, तभी इसको क्या बोलते हैं SN2 या सेकंड ऑर्डर रिएक्शन। अब ये होता कैसे है, अब आप एक एग्जांपल से समझते हैं। उसमें हमने लिया था टर्शरी कंपाउंड लिया था, यहां पे हम लेंगे प्राइमरी। ये भी बताऊंगा कि प्राइमरी क्यों लेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पे भी आर एक्स लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम आर एक्स क्या ले लेंगे, मिथाइल क्लोराइड ले लेते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे सपोज मैं एक न्यूक्लियोफाइल लेता हूं OH नेगेटिव, ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे मैं H H H मतलब C H three C L, मतलब इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, C H three C L, इसको मैंने खोल दिया, इस तरीके से लिखा, ठीक है। ये लिया मैंने मिथाइल क्लोराइड ले लिया, इसे हम बोलते हैं इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल। इसे क्या बोला, इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल। अब होगा क्या कि ये बंदा न्यूक्लियोफाइल यहां पे आके अटैक करेगा और ये यहां से निकल जाएगा, ये क्या होगा, यहां से चला जाएगा। देखो ये चीजें हो, हो कैसे रही है, ये एक ही स्टेप में हो रही है, ये क्या होगी, एक ही स्टेप में होगी, ठीक है। जैसे यहां पे है ना, मतलब कहने का मतलब क्या है कि ये वाली स्टेज जो आएगी वो क्या होगी, हमारी ट्रांजिशन स्टेट होगी। ऐसे लिख देता हूं मैं, ठीक है, इस तरीके से कुछ बना, मतलब ये OH लगा और ये, ये लगा यहां पे और ये बाहर निकलना शुरू हो गया। तो ये वाली स्टेट कौन, स्टेट कौन सी है हमारी, ये वाली कौन सी हमारी, that is the transition state, ठीक है, क्लियर समझ गए। ये वाली कौन सी है, ट्रांजिशन स्टेट। कहने का मतलब क्या था, हुआ क्या यहां पे कि एक लगा दूसरा उठा। जैसे मैं कहूं सीट पे, सीट पे बैठते ना जैसे, जैसे मैं कहूं एक बंदा आया यहाँ पे बैठा और दूसरा उठ गया। अगर किसी की बनती ना हो, मान लो दो बंदे हैं आपस में, ऑलरेडी वो वहां पे बैठा हुआ है एक जगह पे, दोनों लड़ाई हुई है, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो कहता है यार इससे तो मेरी बनती नहीं है। वो जैसे वो देखता है आ रहा है, वो उसका उठने का मन हो जाता है कि मैं यहाँ से जाता हूँ, कि दोनों पास नहीं बैठना चाहते। जैसे वो, जैसे वो आएगा, वो बैठेगा, वो बंदा उठ जाएगा। जैसे वो बैठा वैसे वो उठ गया, ठीक है, मतलब सीट पे एक ही बंदा बैठा, वही पे जो एक सीट थी, जैसे वो बैठा वैसे वो उठ गया। वैसे ही जैसे OH आया, Cl कहता है मैं क्या करूं, मैं नहीं यहां पे बैठने वाला, ठीक है। जैसे तगड़ा बंदा आया और Cl यहां से जाने वाला हो गया, गया नहीं, जैसे जैसे बॉन्ड बनती गई ये लूज होती गई। ये ध्यान देखना, ये बॉन्ड जैसे लग रहा है बॉन्ड बन रही है और ये बॉन्ड टूट रही है। क्यों? क्योंकि कार्बन की वैलेंसी तो चार ही है ना, कार्बन की वैलेंसी पांच थोड़ी होगी, ठीक है। इसके जो हम कह सकते हैं अराउंड चार बॉन्ड्स ही बन सकती हैं, one two three four five नहीं हो सकती ना। अगर फोर करनी है तो एक को तो जाना ही पड़ेगा ना। तो फिर क्या होगा, OH जैसे लग रहा है और ये जैसे ये जुड़ने जुड़ रहा है और ये लूज होता जा रहा है, जैसे जुड़ा और ये लूज होता जा रहा है, और अल्टीमेटली क्या होगा, अल्टीमेटली क्या होगा, ये Cl बेचारा यहां से उठ के चला जाएगा। कहां चला जाएगा, छोड़ के उसे चला जाएगा। ठीक है, तो फिर क्या हुआ, फिर यहां पे OH लग गया और ये Cl बाहर चला गया। तो हमारा क्या हो गया, हो गया, बन गया मीथेनॉल बन गया, ये भी CH3OH। ठीक है, अब ये सारी की सारी रिएक्शन कहां कैसे हुई, ये कैसे हुई, इसे ऐसे लिख दें आउटगोइंग लीविंग, लीविंग न्यूक्लियोफाइल, इसे लिख दो लीविंग न्यूक्लियोफाइल। हुआ क्या, एक ही स्टेप में रिएक्शन हुई। वो वाली कैसे थी SN1 वाली, वो दो स्टेप में होती थी। अब पूरे का पूरा एक ही स्टेप, ये क्या था, ये ऐसे जैसे आया ये उठ के चला गया। मतलब यहां पे आपको क्या मिलने वाली है, ट्रांजिशन स्टेट। ट्रांजिशन स्टेट कौन सी स्टेट, वो क्या इंडिकेट करती है कि वहां पे न्यूक्लियोफाइल लग रहा है और बॉन्ड बना रहा है स्ट्रॉन्ग वाला, और दूसरे वाला वीक वाले की बॉन्ड लूज होती जा रही है, टूट रही है, और एक टाइम पे आके वो छोड़ के चली जाएगी जब वो अच्छे से लग जाएगा। ठीक है, एक्चुअली कहने का मतलब कार्बन के कार्बन ये वाला ट्रांजिशन अनस्टेबल हो जाएगी ना, तो इसके इर्द गिर्द क्या है, पांच बॉन्ड्स बनी है, तो ये एक को निकलना पड़ेगा। तो जैसे ही OH लग रहा है स्ट्रॉन्ग बनता जा रहा है और ये वीक बनता जा रहा है, और यहां से वो Cl as an leaving nucleophile बाहर निकल जाएगा। हम इसे क्या बोलते हैं, लीविंग न्यूक्लियोफाइल, ये यहां से बाहर चला गया। अब, अब देखें, अब यहां पे अगर बात करें, ये हमारा प्रोडक्ट बन गया ना, ये क्या बन गया, प्रोडक्ट बन गया। अब मैं क्या कहूं कि रेट कैसे निकालते हैं, रेट के, अब बताओ कि यहां पे इस रिएक्शन में कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहा है। रिएक्टेंट में देखो ये कौन कौन कर रहा है, ये भी कर रहा है और ये भी कर रहा है। मतलब इसे मैं आर एक्स कह लूं और आर एक्स कह लूं, शॉर्ट में फटाफट आर एक्स कह लूं, इसको मैं जेड भी बोल सकता हूं। ठीक है, चलो ओ एच रहने दो फिलहाल, इसको मैं आर एक्स बोल देता हूं। क्या इन्वॉल्व हो रहा है, आर एक्स भी हो रहा है, मतलब सबस्ट्रेट भी हो रहा है और न्यूक्लियोफाइल भी हो रहा है। अब देखो इसकी क्या है वन, इसका भी क्या है वन, एन की वैल्यू ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालनी तो क्या है वन प्लस वन क्या हो गया टू, तो ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या आ रही है टू आ रही है। मतलब ये क्या है कि दोनों इन्वॉल्व हो रहे हैं, रिएक्टेंट भी और जो रिएक्टेंट और न्यूक्लियोफाइल दोनों ही इन्वॉल्व हो रहे हैं, किसमें, इस रिएक्शन में, पूरी की पूरी एक स्टेप में हो रही है, तो ये दोनों इन्वॉल्व हो रहे हैं। उसमें क्या था, स्लो वाला सिर्फ एक ही हो रहा था, वो देख लेना पहले अच्छे से। तो अब दोनों हुए, दोनों हुए, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन टू आया, तभी हमने क्या बोला, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन। क्या बोला, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन। ठीक है, तो रेट हमने इस तरीके से निकाल लिया। ठीक है, तो क्या देखा, एक आया दूसरा निकल गया, एक ही स्टेप में ही रिएक्शन चली गई। इसे बोलते हैं nucleophilic substitution second order reaction. अब <clears throat> मेन चीज क्या आती है, अब देखने वाली क्या, अब स्टेबिलिटी की बात करें, जैसे यहां मिटा देता हूं मैं, यहां पे मैंने <clears throat> जब हमने देखा तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी तीनों में से प्राइमरी ज्यादा स्टेबल है। ये वाला प्राइमरी, अगर ये वाला लूं ना, प्राइमरी वाला कंपाउंड, ये ज्यादा स्टेबल है। टर्शरी वाला क्यों नहीं? क्योंकि टर्शरी लूंगा ना मैं यहाँ पे <clears throat> तो टर्शरी ऐसे कुछ बनेगा, यहाँ पे भी सी एच थ्री लगाओ, मान लो आर कोई ग्रुप सी एच थ्री ले लो, ये भी सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री। जब ओ एच आएगा, जब ओ एच अटैक करेगा, यहाँ पे तो आसानी से कर रहा है क्योंकि यहाँ पे छोटे से ग्रुप्स हैं और यहाँ पे बल्कि ग्रुप्स लगे हैं, बड़े बड़े बल्कि ग्रुप्स, भारी भारी बंदे बैठे हैं, जगह ही नहीं है यहाँ पे, सीट सीट ही नहीं अवेलेबल नहीं है किसी को बैठा दें, है ना, सुमो पहलवान जो होते हैं ना, वैसे यहाँ पे तीन लोग सीट पे बैठे हैं, तो ये बेचारा डरता है, वैसे नहीं वहां पे आएगा ना कि इतने बड़े कहीं मुझे पकड़ी ना ले। तो यहाँ पे इसके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा जगह बनाना। स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोड्यूस करेंगे ये वाले बल्कि ग्रुप्स क्या प्रोड्यूस करेंगे, स्टेरिक हिंड्रेंस, तभी ये स्टेबल नहीं है। तो इसकी प्रेफरेंस होगी यहां पे अटैक करने की, नहीं होगी। यहां पे क्यों अटैक कर रहा है, यहां पे रिएक्शन फास्ट क्यों हो रही है, यहां पे क्यों हो रही है फटाफट से, क्योंकि यहां पे बड़े बड़े बल्कि ग्रुप्स नहीं है, यहां पे बड़े बड़े बल्कि ग्रुप्स नहीं है, यहां पे बल्कि ग्रुप्स है तो OH का यहां पे न्यूक्लियोफाइल यहां पे इसको सब्स्टिट्यूट आसानी से इतनी जल्दी से नहीं करेगा। ठीक है, क्यों नहीं करेगा, क्योंकि OH यहां पे आके आसानी से नहीं लगेगा ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस। कौन स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोड्यूस कर रहा है? स्टेरिक हिंड्रेंस मतलब रुकावट डाल रहा है। कौन रुकावट डाल रहा है? ये बड़े बड़े मिथाइल ग्रुप्स जो हैं, आर ग्रुप्स हैं, आर अल्काइल ग्रुप्स हैं, अल्काइल में भी कौन से मिथाइल ग्रुप्स हैं, ये तीनों क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, बल्कि ग्रुप होने के कारण स्टेरिक हिंड्रेंस रुकावट पैदा कर रहे हैं, जिससे कि यहां पे आके OH यहां पे आके आसानी से नहीं लगेगा और Cl आसानी से बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, तो अगर यहां पे बात करें तो प्राइमरी अल्काइल हैलाइड पे आसानी से न्यूक्लियोफिलिक SN2 reactions हो जाती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि यहां पे OH के लिए जगह है, यहां पे H H बल्कि ग्रुप्स नहीं है, ये स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोड्यूस नहीं करेंगे, नहीं करेंगे तो OH आके यहां पे लगेगा और Cl आसानी से यहां से बाहर चला जाएगा। ठीक है, तो ये थी हमारी <clears throat> Nucleophilic substitution reaction, SN2 reaction, जिसे हम बोलते हैं बाइमोलिकुलर रिएक्शन भी है या सेकंड ऑर्डर रिएक्शन भी बोलते हैं, nucleophilic substitution second order reaction. Hope कि आपको ये अच्छे से अभी क्लियर हो गई है। चलो अब जल्दी से इसका डिफरेंस भी कर देते हैं। अब जैसे मैंने कहा कि फटाफट से हम देखें एक बार कंपैरिजन कर लें कि SN1 और SN2 में डिफरेंस क्या था। अगर हमने वो पिछली वीडियो देखी तो आपको ये समझ आ जाएगा फटाफट से, ठीक है। SN1 में क्या कहा था कि it follows first order reaction, कि वो किसको फॉलो करती है, फर्स्ट ऑर्डर। क्यों फर्स्ट ऑर्डर? क्योंकि उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही रिएक्टेंट यूज हुआ था, न्यूक्लियोफाइल यूज नहीं हुआ था। ये it follows second order, second order क्यों? क्योंकि इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन 2 निकला। क्यों 2 क्यों था? क्योंकि यहाँ पे रिएक्टेंट भी यूज हो रहा, न्यूक्लियोफाइल भी हमने देखा रिएक्टेंट भी यूज हुआ, न्यूक्लियोफाइल भी रेट ऑफ रिएक्शन में आया, ठीक है। Second order of reactivity tertiary secondary then primary. इसमें क्या थी? टर्शरी। SN1 में क्या थी? टर्शरी, क्योंकि इसमें टर्शरी जब कार्बोकैटायन बनता है वो टर्शरी कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल होता है सेकेंडरी प्राइमरी से भी ज्यादा, तो हमेशा वो स्टेबिलिटी की तरफ जाते हैं, तो टर्शरी सबसे ज्यादा। इसमें क्या था? Primary then secondary then tertiary. Primary alkyl halide क्या है, वो ज्यादा हम कह सकते हैं स्टेबल होते हैं, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या है कि सबसे ज्यादा ये है प्राइमरी। क्यों? क्योंकि प्राइमरी में बड़े बड़े बल्कि ग्रुप्स नहीं लगे थे, तो आसानी से रिएक्शन हुई, आसानी से न्यूक्लियोफाइल आके लग गया। टर्शरी क्यों नहीं? क्योंकि क्योंकि अगर टर्शरी होता तो बड़े बड़े मिथाइल ग्रुप्स लगते, बल्कि ग्रुप्स लगते, तो स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा आती, तो ये लीस्ट स्टेबल था। अब ये क्या SN1 रिएक्शन क्या होती है? कम कंसंट्रेशन में भी low concentration favours rate of reaction, nucleophile की कम कंसंट्रेशन से ये चीज चल जाती है SN1 reaction. High concentration हो तो SN2 रिएक्शन होगी। थर्ड में, फोर्थ क्या है? Tertiary alkyl halides are common substrate. इसमें क्या लिया था? कॉमन सबस्ट्रेट हमने लिया था ना, टर्शियरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड लिया था, तो टर्शियरी अल्काइल हैलाइड इसमें कॉमन सबस्ट्रेट रहता है। इसमें क्या रहता है? प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, क्योंकि प्राइमरी स्टेबल है। तो यहाँ पे क्या सबस्ट्रेट हमारा कॉमन क्या रहेगा, जो रिएक्टेंट लिया हमने प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, जैसे मिथाइल क्लोराइड लिया था। यहाँ पे माइल्ड न्यूक्लियर न्यूक्लियोफाइल अल्कोहल और वाटर चलेंगे, और यहाँ पे किसकी जरूरत है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल अल्कोक्साइड जैसे स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल की जरूरत होती है SN2 रिएक्शन के लिए, ठीक है। और हमारा एक लास्ट पॉइंट, और ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अब वो देखते हैं। अब लास्ट हमारा पॉइंट क्या है? Product is formed with partial racemization, partial racemization and partial inversion. Racemization हमने पढ़ी है, रेसमाइजेशन रेजोल्यूशन पढ़ी, हमने स्टीरियोकेमिस्ट्री में पढ़ी थी, ठीक है। इसमें पार्शियल रेसमाइजेशन और पार्शियल इन्वर्जन होती है, मतलब पोजीशन जो अलग-अलग जो हमारे स्पेस में जितने भी एटम्स लगे हैं उनकी पोजीशन इतने ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, थोड़े बहुत चेंज होते हैं। पर इसमें क्या है, कंप्लीट स्टीरियोकेमिकल इन्वर्जन हो जाती है, मतलब जैसे ये OH आया और ये सारे का सारा शिफ्ट होकर इधर चला जाएगा। जैसे मैंने, मैं ट्रांजिशन स्टेट नहीं बनाऊंगा, अभी हमने किया था, यहाँ पे जब से अटैक किया था तो क्या हो गया था, यहाँ पे H H H, ये H इधर है और सारे H उधर चले गए और यहाँ पे OH आ गया, ठीक है। कैसे, जैसे बहुत ज़्यादा हवा चलती हो ना, जैसे बहुत ज़्यादा हवा चलती है, छाता लेके जा रहे हो, ठीक है, तो छाते का क्या होता है, छाता फटाफट से ऐसे होता है ना, ऐसे हो जाता है, बाहर को, बाहर को चला जाता है, ठीक है। वैसे ही, वैसे ही ये चीज़ बनती है। ये छाता लेके आए, ये क्या हो जाता है, फटाफट ऐसे की बजाय उल्टा हो जाता है ना हवा में। जैसे बाइक पे भी बैठे हो, जैसे बाइक के पीछे पकड़ के बैठे हो, तेज हवा चले तो हम क्या करते हैं, उड़ जाता है ना, छाता उड़ता और बाहर को चला जाता है, ठीक है। इस तरीके से ये इन्वर्जन होती है, इसे हम बोलते हैं वाल्डन इन्वर्जन, वाल्डन इन्वर्जन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये कहां पे होती है, पूरी का पूरा कंप्लीट स्टीरियो इन्वर्जन है। यहाँ पे इधर लगे हैं स्टीरियो आइसोमेरिज्म होते क्या है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला से <coughs> सेम है होता है, पर क्या होता है स्पेस में एटम्स की पोजीशन चेंज हो जाती है। और यहाँ पे H H H यहाँ पे लगा और सारे का सारा इधर हो गया, इन्वर्ट हो गया, इन्वर्जन होगी, चेंज हो गया, इधर को चला गया। जैसे छाता था खुल के हवा में उड़ के ऊपर को चला गया, इसे हम बोलते हैं वाल्डन इन्वर्जन। होप कि आपको आज जो हमारे पहला लेक्चर SN1 का, आज का लेक्चर SN2 का और आज का डिफरेंस अच्छे से क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। तो ये वीडियो अगर आप, ये डिफरेंस भी आपको तभी पता चलेगा जब आप SN1 की जो पहला लेक्चर है उसका वो देखोगे, ठीक है। होप कि आपको आज का लेक्चर अच्छे से क्लियर हो गया, हो गया होगा, ठीक है। तो इसे एक बार नहीं समझा तो दो, दो, दो तीन बार देखो, अच्छे से समझो, ठीक है। तो ये रिएक्शंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको organic chemistry में, 11th में, 12th में, BSc में मैंने पहले ही बताया था, वहाँ पे यूज होने वाली है, पता होना चाहिए, मैकेनिज्म पता होना चाहिए, इसका कंसेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो चुका है और मुझे दीजिए इजाज़त, और aapka gurukul चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए, ठीक है जी। Thank you, good bye, take care.